हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ एक बार फिर से आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज मैं आप सभी के लिए लाई हूँ vrat ki thalli की रेसिपी। आज मैंने बनाई है kuttu ki kachori, आलू टमाटर की सब्जी, लौकी का रायता और धनिया की चटनी। लौकी का रायता और धनिया की चटनी की रेसिपी मैं पहले ला चुकी हूँ लास्ट वीडियो में। तो आज मैं सिर्फ लाई हूँ kuttu ki kachori और आलू की सब्जी की रेसिपी। तो सबसे पहले बना लेते हैं आलू की सब्जी। आलू की सब्जी बनाने के लिए मैंने उबले हुए आलू ले लिए हैं तीन से चार और इन्हें हाथ से मैश कर लिया है। और ये ले ली है मैंने घिसे हुए दो टमाटर, थोड़ा सा जीरा। अब मैंने कुकर चढ़ा लिया है। कुकर में डाल दूंगी एक चमचा देसी घी। देसी घी को गर्म होने के बाद उसमें डाल दिया मैंने जीरा। जीरे को अच्छे से चटकने के बाद डाल दूंगी उसमें टमाटर और हरी मिर्च कटे हुए। उसके बाद उसमें ऐड कर दूंगी मैं अपने मसाले। तो सबसे पहले डाल दिया धनिया पाउडर और ये डाल दिया सेंधा नमक। तो यहाँ पर व्रत की सब्ज़ी बना रहे हैं तो इसमें और मसाले हम यूज नहीं करेंगे। आप चाहें तो काली मिर्च थोड़ी सी डाल सकते हैं। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और जब ये मसाला हमारा चिकनाई छोड़ देगा तो उसके बाद इसमें हम ऐड कर देंगे आलू। आलू को अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें डाल देंगे हम पानी। आप जैसी सब्जी खाते हैं आप अपनी पसंद के अनुसार पानी डालिएगा, मैंने अपनी पसंद के अनुसार डाला है। अब ये देखिए, अब कुकर को बंद कर देंगे और दो सीटी लगाने के बाद गैस को पाँच से सात मिनट धीमी कर देंगे और सब्जी को पकने देंगे अच्छे से। तो अब कचौरी की तैयारी कर लेते हैं। कचौरी की तैयारी के लिए मैंने सबसे पहले ले लिया कुट्टू का आटा, दो ले लिए हैं आलू, ये ले लिया मैंने थोड़ा सा लौकी, इसे मैंने अच्छे से घिस लिया है, दो काट लिए मैंने बारीक बारीक हरी मिर्च। अब हम सबसे पहले कुट्टू के आटे में अपने आलू डाल लेंगे। आलू को अच्छे से मैश कर लीजिए, इसमें आलू का कोई पीस नहीं होना चाहिए, नहीं तो हमारी कचौरी फट जाएगी। उसके बाद डाल देंगे हम इसमें लौकी। देखिए कूटू का आटा गर्म होता है और कुछ लोगों को ये सूट नहीं आता है, तो आप जब भी लौकी डाल के बनाएंगे तो वो फ़ायदा भी करेगा और कचौरियाँ बहुत ही क्रिस्पी बनेंगी। ये डाल दिया मैंने थोड़ा सा सेंधा नमक, हरी मिर्च भी मैंने इसमें ऐड कर दी है और अच्छे से मिक्स करके इसका एक डो बना लेंगे। देखिए जब आ, कुट्टू के आटे को आपको तभी मलना है साथ के साथ जब आप कचौरियाँ बनाने चलें, नहीं तो ये पतला हो जाता है। कुट्टू का आटा थोड़ा पतला हो जाता है तो फिर कचौरियाँ सही से नहीं बनती है, तो साथ के साथ मलना है। ये देखिए ये हमारा आटा बिल्कुल तैयार है, सब्जी भी हमारी तैयार है। तो चलिए अब हम कचौरियाँ बना लेते हैं। कचौरियाँ बनाने के लिए मैंने लोहे की कढ़ाई में सनफ्लावर ऑयल चढ़ा लिया है और जब ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा, हमने थोड़ा सी थाली में चिकनाई निकाल ली है और चम्मच की हेल्प से इस तरीके से हम आटा ले लेंगे और उसकी एक लोई बना लेंगे। लोई बनाने के बाद अगर देखिए हाथ से बनाते हैं तो थोड़ी मोटी बनती हैं, अगर आपको बिल्कुल पतली और क्रिस्पी कचौरी बनानी है तो पिन्नी उसका सबसे बेस्ट ऑप्शन है। तो ये देखिए इस तरीके से पेड़े को रख लेना है पिन्नी के बीच में चिकनाई लगाकर, और इस तरीके से आप चाहें तो हाथ की हेल्प से और चाहें तो बेलन की हेल्प से इस तरीके से कचौरी को अच्छे से बेल लेंगे अपनी पसंद के अनुसार। आप चाहें जितनी भी पतली इसमें बना सकते हैं और पतली कचौरी बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही अच्छी बनती है। देखिए आराम से छूट भी जाती है ये। तो अब हम इसे डाल देंगे चिकनाई में।
चिकनाई में डालने के बाद जिस तरीके से हम पूरी को दबाते हैं, इस तरीके से दबाते हुए दोनों तरफ से अच्छे से सेक लेना है। देखिए इस तरीके से दबाने से क्या होगा, हमारी पूरी बहुत ही अच्छे से फूल जाएगी और हमारी कचौरियाँ फूली फूली बहुत ही अच्छी बनेंगी। ये देखिए कितनी अच्छी हमारी कचौरी तैयार हुई है। दोनों तरफ से अच्छे से गोल्डन होने तक सेक लेंगे और उसके बाद हम गर्मा गर्म सर्व करने के लिए निकाल लेंगे प्लेट में। तो कचौरी हमारी तैयार है, एकदम क्रिस्पी बनी है कचौरी। तो अब मैंने ये डिनर की थाली लगा ली है। तो ये देखिए बहुत ही क्रिस्पी हमारी कचौरियाँ बनी है एकदम से बढ़िया। आप भी ट्राई कीजिए एक बार ये रेसिपी। और आप सभी को मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो नई रेसिपी के साथ। Thank you so much.